नमस्कार, स्वागत है। अभिनंदन स्वीकार करें architect जितेंद्र त्रिपाठी का। दोस्तों, अभी तक इस चैनल में जो हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि कैसे एक सुंदर भवन जो है बनना चाहिए और उसके लिए कैसे आपको एक architect से संपर्क करना चाहिए, क्या उसकी ड्यूटीज़ होती हैं, क्या उसकी सर्विसेज होती हैं, क्या उसके जो प्रोफेशनल चार्जेस होते हैं, फिर कैसे मकान का जो है अपने सुंदर से मकान के लिए किस तरह से आपको प्लॉट जो है ख़रीदना चाहिए और उस प्लॉट के ख़रीदने में क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए और फिर किस तरह से जो मकान आपके सपनों का आपके architect ने डिज़ाइन किया है वो ज़मीन पर उतारा जाए, उस नक्शे को फिर प्लिंथ लेवल और फिर सुपर स्ट्रक्चर तक हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है और ये सिलसिला जो है जारी रहेगा। और मुझे लगा कि बीच-बीच में कुछ ऐसा भी करना चाहिए कि कुछ इंटरेस्टिंग बातें हमारे फील्ड की जो हैं, कुछ इंटरेस्टिंग घटनाएँ और कुछ अजूबे जो हैं वो भी आपसे डिस्कस करें तो थोड़ा सा जो एक रूपता बदलती है और इस पूरे जो प्रकरण में जो है वो इंटरेस्ट बना रहता है। और मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, फिर कुछ लाइनों में बताना चाह रहा हूँ कि architects को समाज में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करने का उत्कृष्ट और सुंदर दायित्व मिला हुआ है। उनकी पेशेवर स्थायिता यानी कि प्रोफेशनल स्टेबिलिटी और रचनात्मकता यानी कि क्रिएटिविटी और जो इन विषयों की डिटेल समझ है, एक अद्वितीय घर और या कोई भवन हो, फिर वो चाहे कोई कमर्शियल कॉम्प्लेक्स हो या किसी का सुंदर सा घर हो, फिर चाहे कोई वो स्कूल कॉलेज की बिल्डिंग हो, ऑफिस बिल्डिंग हो, मॉल हो, हॉस्पिटल हो, किसी भी तरीके की बिल्डिंग हो, उन भवनों के डिज़ाइन और निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका अगर कोई निभाता है तो वो आपका architect ही होता है। उनकी प्रतिभा, कौशल और क्रियाशीलता न केवल वास्तुकला की दृष्टि से महत्वपूर्ण होता है, बल्कि यह उनकी सोच और नवाचार की प्रेरणा का भी परिचय देता है। नवाचार यानी कि इनोवेशन, एक अच्छे architect की सृजनात्मकता का परिणाम हमारे घर और कार्यालयों में सुंदरता का होता है। और यह भी होता है कि जिस घर या भवन को आप इस्तेमाल करें उसमें आपको मज़ा आए, संतुष्टि हो, और जो हमें प्रेरित भी करता है कि हमें अद्वितीय और सुरक्षित जगह मिल जाए उनके द्वारा डिज़ाइन करने पर। उनकी दक्षता और संवेदनशीलता हमें उच्च मानकों की एक व्यावसायिक नज़रिया प्रदान करती है, जिससे हमारे भविष्य की आवश्यकताओं को पूरा करने की जो क्षमता है वो बढ़ती है। इसीलिए हमें हमारे architects की जो समर्पणशीलता है यानी कि जो डेडिकेशन है, कला कौशल यानी कि उनका जो टैलेंट है और स्किल है और उत्कृष्टता को सराहना और उसका अभिनंदन भी करना चाहिए, जो हर एक घर और भवन को एक अनूठी पहचान देने में सक्षम है। केवल एक architect ही जो है वो आपके सपनों को एक अच्छे से भवन में परिवर्तित कर सकता है। और ऐसा ही कुछ कारनामा किसी architect ने, किसी architect के ग्रुप ने किया है और इसीलिए ये सेशन मैं आपके सामने करने के लिए खड़ा हुआ हूँ। तो आइए एक architecture का नायाब अजूबा है उसके बारे में डिस्कस करते हैं, उसके बारे में आपको बताते हैं, उससे आपका परिचय कराते हैं। ये आप जो तस्वीर देख रहे हैं ये एक होटल की तस्वीर है और ये कोई आम होटल नहीं है या यूँ कहें कि ये कोई आम बिल्डिंग भी नहीं है। इसका नाम है HOTEL RAKURAGU। जाहिर सी बात है जब मैं आपसे ये डिस्कस कर रहा हूँ तो ये तय है कि ये कोई आपके आसपास की जगह होगी नहीं और ना ही आपके आसपास की कोई बिल्डिंग होगी। इसमें कुछ ना कुछ नायाब, कुछ ना कुछ बहुत इनोवेटिव, कुछ ना कुछ बहुत क्रिएटिव ज़रूर हुआ होगा, इसीलिए इससे मैं आपका परिचय करा रहा हूँ। ये दोस्तों जो बिल्डिंग है आप इसको पहले देख लीजिए, फिर इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ कि कहाँ है ये बिल्डिंग। ये अपनी दुनिया का नक्शा रहा। मैं जब भी आ, कुछ इस तरह का बताता हूँ जो अपने देश के बाहर की चीज़ हो तो मैं दुनिया का नक्शा लेके फिर आपको ले चलता हूँ उस जगह जहाँ ये होटल बना है। ये दोस्तों पूरे वर्ल्ड का नक्शा है, यहाँ अपना देश रहा ये इंडिया, और ये जो मैं बात कर रहा हूँ ये जापान की है। ये रहा अपना जापान देश। ये गूगल मैप से मैं जापान का नक्शा लाया हूँ। जापान एक आइलैंड नेशन है। जापान की जो कैपिटल है वो टोक्यो है और ये जो बिल्डिंग है, जो HOTEL RAKURAGU है, ये इसी टोक्यो शहर में इसी की एक लोकेलिटी में बना हुआ है। मैं आपको गूगल मैप से दिखाता हूँ। इस तरह का ये हाल है उस लोकेलिटी का जो टोक्यो में है। इस जगह का नाम है निहोमबाशी और ये एक रोड जा रही है, ये जो एक कोई एक्सप्रेस वे होगा। देखिए जापान जो है एक अर्थक्वेक प्रोन कंट्री है। अक्सर आप सुनते होंगे कि वहाँ अर्थक्वेक आ गया। हालाँकि आप तभी सुन पाते होंगे जब अर्थक्वेक की जो जो इंटेंसिटी है वो ज़्यादा होती है। ऐसे तो वहाँ साल में सैकड़ों अर्थक्वेक छोटे मोटे आया करते हैं। और इस तरह का कुछ ये बिल्डिंग्स का वहाँ लेआउट होता है। इतनी डेंस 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 बिल्डिंग्स बनी होती हैं जो कि सब मल्टी स्टोरेज होती हैं और ये बीच में रोड का जाल बिछा होता है। तो HOTEL RAKURAGU जो है वो ऐसे ही दो बिल्डिंग्स के बीच में एक जगह छोटी सी मिल गई जो कि एक पार्किंग लॉट था, मतलब पार्किंग, गाड़ियों की पार्किंग वहाँ होती थी। और किसी तरह जिसने भी ज़मीन को खरीदा होगा, इस पे होटल बनाने की जो भी परमिशन ली होगी, पार्किंग लॉट का जो प्लॉट था ये करीब 900 स्क्वायर फीट का प्लॉट था। ध्यान दीजिएगा 900 स्क्वायर मीटर नहीं, मैं 900 स्क्वायर फीट बोल रहा हूँ। ऐसे समझ लिए कि मैं आपको आसानी से समझा सकूँ कि एक जो ई डब्ल्यू एस हाउसिंग होती है या एल आई जी हाउसिंग होती है उससे थोड़ा सा बड़ा मान लीजिए, यूँ समझ लीजिए कि बहुत मुश्किल से इसमें अगर घर बनाए तो दो बेडरूम का घर बन पाएगा, दो छोटे छोटे बेडरूम हो जाएँगे, कोई ड्राइंग रूम हो जाएगा, किचन हो जाएगा, बस इतना सा प्लॉट है। और इसमें कारीगरी ये हुई है कि इस 900 स्क्वायर फीट के प्लॉट पे नौ मंजिल की बिल्डिंग जिसकी हाइट होगी लगभग 90 फीट, वो बना के तैयार कर दी। और जिन architects ने इनको बनाया है उनका नाम है कू architects. और वो जापान के ही हैं और उनका एक ऑफिस जो है चाइना में भी, शंघाई में है। इन लोगों ने इतना बढ़िया इसको डिज़ाइन किया है, इतना इनोवेशन से इसको डिज़ाइन किया है, इतना क्रिएटिवली इसको डिज़ाइन किया है कि इस होटल की चर्चा पूरी दुनिया में और सोशल मीडिया में हो रही है। वहीं से मैंने इस विषय को उठाया है आपके लिए। तो मुझे लगता है पूरी दुनिया के नक्शे पे जापान आपने देख लिया, जापान में ये जगह जो है निहोनबाशी, ये देख लिया, और कहाँ पे इसकी लोकेशन है, दो बिल्डिंग्स के बीच में 900 स्क्वायर फीट की जगह है, उसी में ये होटल जो है बनाया गया। क्या डिटेल है इसका ये मैं अभी आपको आगे बताने जा रहा हूँ। ये कुछ और गूगल की फोटोज हैं, क्या क्या architect ने इसमें प्रोविजन किया, क्या क्या उसको डिफिकल्टीज आई और वो कौन सा अपना स्किल था, टैलेंट था जो architects ने यहाँ पे यूज किया, वो मैं आपको बताता हूँ। कितनी छोटी छोटी चीज़ों का यहाँ पे ध्यान रखा गया है, छोटी छोटी डिटेलिंग का यहाँ पे ध्यान रखा गया है, ये मैं अभी आपको सब बताता हूँ। ये रहा उन architects का डिटेल। जो architects हैं उनकी जो कंपनी है उसका नाम है कू architects, के ट्रिपल ओ architects. होटल जो है इसका नाम है राकू रागू। राकू रागू ये एक जापानीज वर्ड है। इसका जो मैंने अपना इस पर रिसर्च किया तो ऐसा पता लगा कि इस नाम का मतलब किसी मेलोडी से या कोई संगीत का कोई शब्द है उससे इसका कोई नाम ये लिया गया है जापानीज भाषा में। बिल्डिंग जो बनी है वो होटल है। साइट का एरिया देख रहे हैं आप, ये तिरासी पॉइंट फोर सेवन मीटर स्क्वायर है। ये लगभग लगभग 900 स्क्वायर फीट होता है। बिल्डिंग का एरिया जो है वो 60 स्क्वायर मीटर है, साठ पॉइंट छः छः, मतलब उस प्लॉट पे 900 स्क्वायर फीट के प्लॉट पे जो जितनी बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन किया गया है ग्राउंड फ्लोर पे, वो कवर्ड एरिया जो है करीब करीब साढ़े छः सौ स्क्वायर फीट होगा। और जो टोटल फ्लोर एरिया है, नौ फ्लोर की ये बिल्डिंग है, करीब 90 फीट इसकी हाइट है। ये देखिए हाइट लिखी हुई है 29 मीटर, इसको अगर आप कन्वर्ट करेंगे फीट में तो 90 फीट इसकी हाइट होगी। और उसी 90 फीट हाइट में जो टोटल कवर्ड एरिया है बिल्डिंग का वो 441.62 मीटर स्क्वायर है। सारे फ्लोर्स का जो कवर्ड एरिया है वो मिला लें तो ये करीब करीब साढ़े चार हजार स्क्वायर फीट होगा। अब इसको आप अपने आप कैलकुलेट मत करिएगा कि 600 स्क्वायर फीट है तो वो 9 फ्लोर जाएगा तो इतना होगा। वो जापान में उनकी लोकल म्यूनिसिपैलिटी जो है, उनकी जो जो भी प्राधिकरण होगा जो बिल्डिंग का नक्शा अप्रूव करता होगा, वहाँ अपना कैलकुलेशन का एक कोई सिस्टम होगा, तो उस कैलकुलेशन के सिस्टम के हिसाब से करीब साढ़े चार हजार स्क्वायर फीट एरिया इसका कवर्ड है। नंबर ऑफ फ्लोर जो है वो नौ है और इस पूरे होटल में चौदह कमरे हैं, only fourteen rooms in this hotel. और मैंने अभी नेट पे चेक किया, आप भी चेक कर सकते हैं, लगभग लगभग इसका जो किराया है वो इंडियन रुपीज़ में पंद्रह हज़ार रुपये पर रूम या पर नाइट का स्टे इतना इसका किराया है। ये ज़रूर सीज़न के हिसाब से बदलता रहता होगा, कम ज़्यादा होता रहता होगा। और सबसे बड़ी बात है कि जो स्ट्रक्चर है इसका, ये स्टील स्ट्रक्चर है, ये रैमन स्ट्रक्चर है, ये भी मैं अभी आपको बताऊंगा। जो इनके क्लाइंट हैं वो एमको ए एम को लिमिटेड है। ये रैमन स्ट्रक्चर क्या होता है ये मैं आपको बताऊंगा, ब्रेसेस क्या होती हैं मैं बताऊंगा। थोड़ा सा HOTEL RAKURAGU के बारे में सुन लिए, ये लोकेशन की बात कर रहे हैं और नौ स्टोरी की बिल्डिंग है, इसे मैंने आपको बता दिया है। In addition although the building is close to adjacent buildings, आपने देखा था कितना फंसी हुई बिल्डिंग थी, दोनों तरफ एक मल्टी, इधर भी एक मल्टी स्टोरी बिल्डिंग, दूसरी तरफ भी एक multi storey building. The openings were designed to allow maximum natural light in without creating a feeling of pressure and to avoid line of sight. देखिए, जब इधर भी मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग हो गई, इधर भी मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग हो गई, एक तो इस बिल्डिंग को बनाना ही बड़ा मुश्किल काम है, ऐसा लगता है कि बिल्डिंग को बना के कहीं से उतार दिया गया हो। दूसरा मुश्किल काम यह है कि इधर से भी सनलाइट बंद है, इधर से भी सनलाइट बंद है। तीसरा मुश्किल काम यह है कि जब हम अपनी बिल्डिंग में जो भी सनलाइट के लिए या वेंटिलेशन के लिए विंडोज लगाएंगे तो सामने वाली बिल्डिंग में जो, जो हमारी लाइन ऑफ साइट है उधर से हमको कोई ना देख पाए या हम उधर क्या हो रहा है उस बिल्डिंग में वो ना देख पाए, वो एक डिस्टर्बेंस, उसको अवॉइड करना तो काफ़ी चैलेंजिंग था। सबसे बड़ा चैलेंज तो यही था कि दोनों बिल्डिंग्स में ये बीच में बिल्डिंग बनेगी कैसे, तो उसके लिए इन्होंने ये जो स्टील स्ट्रक्चर है, रैमन स्ट्रक्चर, इसको अडॉप्ट किया है बनाने के लिए। अब रैमन स्ट्रक्चर क्या होता है, ये कोई बड़ी खास चीज नहीं है, ये स्टील का स्ट्रक्चर होता है और ये लाइट वेट स्टील होती है और बहुत स्ट्रांग होती है, इसकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा होती है, मतलब टेंशन में और कंप्रेशन में इसकी स्ट्रेंथ बहुत अच्छी होती है। आप यूं समझ लीजिए कि अगर आपको एक कमरा बनाना है, एक कमरा, तो वो इस तरह से होगा, एक स्टील का स्ट्रक्चर ये हो गया, एक स्टील का कॉलम ये हो गया, एक स्टील का, चार स्टील के कॉलम हो गए, उनको इनसे जोड़ दिया, ये जो स्टील की बीम्स हैं इनसे जोड़ दिया, तो क्या हुआ, इसमें स्टेबिलिटी आ गई। और जो ब्रेसेस की बात कर रहा था, इसको ऐसे जोड़ दिया, जो रेड कलर में देख रहे हैं इसको ऐसे जोड़ दिया, तो ये जो है ये ब्रेसेस हो गई हैं। तो क्या होता है, इससे स्ट्रक्चर बिल्कुल जो है किसी भी हाल में, अर्थक्वेक में या किसी भी वाइब्रेशन में या किसी भी स्थिति में स्ट्रक्चर हिलना नहीं और बहुत मजबूत और स्टेबल रहेगा। ये हो गई एक मंजिल की बात। बस इसी स्ट्रक्चर को मोर और लेस आप मान लिए कि नौ मंजिल तक जाना है, दस मंजिल, मंजिल तक जाना है, पचास मंजिल तक जाना है, तो स्ट्रक्चर का बेसिक कॉन्सेप्ट यही रहेगा। This is Raman structure with braces. Structure का बेसिक कॉन्सेप्ट यही रहेगा और इसकी जितनी भी चाहे उतनी मंजिल आप बढ़ा लिए, फिर उसके हिसाब से स्टील का जो स्ट्रक्चर है, जो उसका सेक्शन है, वो सब घटता बढ़ता रहेगा। बट जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो इस बेस पे जो है बिल्डिंग को बनाया गया है। ये बिल्डिंग का शाम का व्यू है, इस तरह से उसमें स्टेयरकेस है। देखिए सब ये लोहे का ही स्ट्रक्चर है, स्टील का ही स्ट्रक्चर है स्टेयरकेस का। और जो भी है, मैंने आपको बताया कि जापान में जो है वो अर्थक्वेक बहुत आते हैं, तो इसमें ऐसा होता है कि जो इसके जॉइंट्स होते हैं इनमें इतनी फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए कि अगर अर्थक्वेक आया तो ये हिल जाए और अपनी जगह से थोड़ा बहुत इनमें प्ले आ जाए, और फिर जब अर्थक्वेक के वाइब्रेशन जब समाप्त होंगे तो हिलने के बाद फिर ये अपना स्टेबल हो जाएंगे, तो बिल्डिंग को कोई खतरा होगा नहीं। ये इसके कुछ रात के व्यूज हैं। ये इस तरह की बिल्डिंग है, इधर बगल में दोनों तरफ बिल्डिंग मैं आपको बता ही चुका हूं। तो अब जो है architect ये है जो वेबसाइट है वहां से मैं ये पूरा जो टेक्स्ट लेके आया हूँ, जापानीज में था, इसको कन्वर्ट किया है इंग्लिश में, जिससे कि मैं भी समझ पाऊँ और जितना मैं समझ पाऊँ उससे थोड़ा सा ज्यादा या उसी के बराबर आपको भी समझा पाऊँ। रिसेप्शन को क्रिएट किया गया with art work by V plus, ये कोई कंपनी है, उनका जो है आर्ट वर्क है उसकी जो मदद ली गई है वो रिसेप्शन को डिजाइन करने में ली गई है। एक छोटी सी गैलरी भी वहां बनाई गई है, art gallery. In the rooms above the second floor, second floor के बाद we have tried to create a layout and select materials that allow guests to fall asleep comfortably and wake up in the morning sun. अब देखिए, मैंने आपको पहले ही बताया था कि वहां सनलाइट का आना बहुत मुश्किल है। दो बिल्डिंग के बीच में जगह है, इतनी ही जगह है, और सनलाइट कैसे आएगी? यूं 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 रिफ्लेक्ट कर करा के किसी विंडो में थोड़ी बहुत ही पहुंच पाएगी एक तरफ से, और ऐसा ही होगा दूसरी तरफ से। तो मॉर्निंग सन इनको जो है उसमें एंट्री करानी है और मॉर्निंग सन की जो लाइट है वो गेस्ट को उसका फील भी कराना है और उनको दिखाना है कि आपके कमरे में ये लाइट आ चुकी है। For this reason diatomaceous earth wallpaper is used on the walls with the idea that the light can also be felt through the texture of wallpaper. अब दोस्तों, हम लोग कितना भी पढ़ लिख लें और कितना भी अनुभव ले लें, लेकिन रोज रोज ऐसा होता है, मतलब अक्सर ऐसा होगा कि नई चीज आपको मिल जाएगी, एक नया शब्द सुनने को मिल जाएगा। मुझे ऐसा लगता है कि मेरे architect जो फेलो architects हैं उनमें भी बहुत सारे लोगों ने इस वर्ड को सुना नहीं होगा। मैंने भी जब इस वर्ड को सुना तो मेरी आदत है, कोई नया वर्ड है तो उसमें कुछ थोड़ा सा रिसर्च की जाए, क्या किया जाए। ये बहुत ही अच्छा एक मटेरियल है, मैं इसको इसके बारे में आपको बताऊंगा। उससे पहले ये समझ लिए कि कैसे कैसे डिजाइन हुआ है। The bathroom occupies a relatively large surface in the each room and it is considered important for the layout. तो बाथरूम्स को इन्होंने अंदर की तरफ लगाया है, जिससे कि बाहर के दूसरी बिल्डिंग के लोग जो हैं उनका बाथरूम का जो व्यू है, जो लाइन ऑफ साइट है वो कम, वो कट जाए। However, as a condition of Chuo ward, Chuo ward मतलब वो जो वहां का मोहल्ला है, where, where there are many offices, it was necessary to ensure that the bathtub etcetera are not visible from the external space. बाहर से जो है बाथ टब वगैरह, अ, दिखेंगे तो दिक्कत होगी। For this reason, in this project, the shower room and the other facilities are laid out in the center of the floor, जिससे कि बाहर का जो व्यू है, जो लाइन ऑफ साइट है वो कट जाए।
और an area far from the openings, जो भी विंडोज वगैरह जो हैं उनसे इनको दूर रखा गया, ऐसा इनका प्लानिंग का सिस्टम रहा है। अब इसके बाद ये जब हो गया तो बहुत ज़्यादा बचता नहीं है। प्लानिंग का बेसिक कॉन्सेप्ट ये है और इसी कॉन्सेप्ट को इन्होंने हर फ्लोर पे सेकेंड फ्लोर के बाद रिपीट किया है। और कुल मिला के चौदह कमरे इसमें बनाए गए हैं। इसमें कुछ कमरे जो हैं साढ़े तीन सौ स्क्वायर फीट के हैं और कुछ कमरे जो हैं डेढ़ सौ स्क्वायर फीट के हैं, लगभग डेढ़ सौ स्क्वायर फीट, उन्हीं का कॉम्बिनेशन जो है इन्होंने इसको डिजाइन किया है। एक बार फिर आपका ध्यान जो है ये डायटोमेशियस अर्थ वॉलपेपर ये क्या होता है, आपको सुन के इसके बारे में जान के इतना मजा आएगा कि कोई दुनिया में ऐसी भी चीज है। तो इसकी मैंने पूरी रिसर्च की, तो मैं इसके बारे में आपको बताता हूं। आपको निश्चित रूप से बहुत मजा आएगा, बहुत ज्यादा आनंद आने वाला है आपको। Diatomaceous earth is made from the fossilized remains of tiny aquatic organisms called diatoms. अब बताइए, architecture में बिल्डिंग मटेरियल में ये जो माइक्रो एल्गी टाइप के छोटे मोटे बैक्टीरिया और काई के जो वो एल्गी होते हैं, उस तरह का ये कोई जीव है, ये प्राणी है। Their skeletons are made of a natural substance called silica. दोस्तों, अपने अर्थ का जो क्रस्ट होता है उसमें करीब 26% जो है सिलिका होती है। सिलिका माने जो ये सैंड जिसको हम लोग कहते हैं, इस रूप में जानते हैं। Over a long period of time, diatoms accumulated in the sediment of rivers, streams, lakes and oceans. Today, silica deposits are mined from these areas. यहाँ इन एरिया से सिलिका डिपॉजिट्स की माइनिंग होती है। अब ये इतना अच्छा मटेरियल है कि इसके यूजेस जब आप जानेंगे तो निश्चित रूप से हैरान रह जाएंगे कि ऐसी भी चीज़ हमारे आसपास कोई है जिसके बारे में हमें जानकारी नहीं। मुझे तो जानकारी नहीं थी, मैं तो पहली बार इस शब्द को सुना हूं और मुझे बड़ा मजा आ गया कि हाँ ऐसी भी कोई चीज़ है। 1836 और 1836 या 37 में एक जर्मन पीजेंट थे, एक खेतों में काम करने वाले, पीटर कैस्टन, उन्होंने इसको डिस्कवर, सोचिए इसकी डिस्कवरी हुई है, उन्होंने इसको डिस्कवर किया ये डायटोमेशियस अर्थ, इसको जर्मन में इसको कहते हैं किजलगर। When sinking, एक कोई ये कुआं जो है वो बना रहे थे, वहां पे जाके ये टकरा गए उस चीज से, और ये जर्मनी की बात है। चलिए इसको अपनी भाषा में भी मैं आपको समझा दे रहा हूं। ये जो एल्गी या जो डायटोम है, तो इसका जब इसकी जब डेथ हो जाती है, जब ये मर जाता है, तो उसका जो स्केलेटन है उसमें जो ज्यादातर जो मटेरियल है वो सिलिका का होता है, और वो जब जम जाता है तो वो बहुत एक रॉक टाइप का शेप ले लेता है, क्योंकि ये सालों साल की प्रक्रिया होती है। और वो जो रॉक होता है वो बहुत ही लाइट और बहुत पोरस होता है, और इतना पोरस होता है कि उसमें हर तरह के होल्स होते हैं, बड़े छोटे, और उन होल्स की इसकी जो पोरसिटी होती है उसको आप डिफरेंट डिफरेंट कामों में जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। और चूंकि ये सिलिका होता है तो सिलिका की जो, जो हार्डनेस है बहुत ज्यादा होती है। इसकी जो ऊपरी सरफेस होती है डायटोमेशियस अर्थ की, ये बहुत रफ और बहुत ही एब्रेसिव होती है।
इससे अगर आप अपना हाथ रगड़ लें या कुछ भी शरीर का हिस्सा रगड़ लें तो वो कट जाएगा या छिल जाएगा, अच्छी खासी चोट वहाँ पहुँच सकती है। अब इसकी खूबियाँ देखिए कि इसका जो एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर की इसकी जो है क्वालिटी है, वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को ये एब्जॉर्ब कर लेता है in the pores of about one nanometre to one micrometre in diameter ये इसके पोर्स होते हैं। अलग-अलग, अ, समय के हिसाब से जो इनका सेडिमेंटेशन होता है उसमें अलग-अलग डायमीटर के जो है पोर्स होते हैं, फिर उनका अलग-अलग जो है हम लोग इस्तेमाल करते हैं। ये मॉइस्चर एब्जॉर्ब करता है जब ह्यूमिडिटी इंक्रीज हो जाती है। मैंने बताया कि ये पोरस होता है और इसकी मॉइस्चर एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी, किसी भी लिक्विड को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है। तो ये मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेता है जब ह्यूमिडिटी इंक्रीज होती है, और इसी मॉइस्चर को ये रिलीज भी कर देता है जब ह्यूमिडिटी कम होती है। तो अपने अंदर जितना इसने मॉइस्चर एब्जॉर्ब किया है, ह्यूमिडिटी बाहर कम होने पे इसको ये रिलीज भी कर देगा मॉइस्चर को। Pores less than two nanometre in diameter do not release absorb VOC, मतलब वो वहाँ फंस जाता है क्योंकि उसके मॉलिक्यूल्स या जो पार्टिकल्स हैं बड़े होते होंगे तो वो रिलीज हो नहीं पाते हैं। अब जो ड-, ये जो डायटोमेशियस अर्थ है जिसकी मैं खूबियां आपको समझा रहा हूं, मैंने आपको बताया था कि वो architect ने एक चीज़ बताई थी कि उनको उन खिड़कियों से जो बाहर की तरफ खुल रही हैं और सामने ही दूसरी बिल्डिंग है तो वहां से सनलाइट जो है बहुत कम आएगी, आएगी भी तो ऐसे रिफ्लेक्ट होके आएगी। क्यों ये डायटोमेशियस वॉलपेपर जो है यूज किया गया? इसके जो पार्टिकल्स हैं डायटोमेशियस अर्थ के, ये चमकते हैं, चूंकि सिलिका की मैं बात कर चुका हूँ, सैंड की बात कर चुका हूँ। तो ये क्या करता है, इसके पास जो भी सनलाइट आती है वो जितनी भी क्वांटिटी में आ रही है उसको पूरे को ये रिफ्लेक्ट कर देता है। आप सोचिए अगर ये डेढ़ सौ स्क्वायर फीट की एक वॉल है, इस पे वॉलपेपर लगा है और इधर से कितनी भी सनलाइट छन के अगर आ रही है तो वो इस पे पड़ेगी तो ये छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं वो इस लाइट को रिफ्लेक्ट करेंगे और चमकेंगे। तो क्या होगा, जो उस कमरे में रह रहा है, जो उसमें स्टे कर रहा है, उसको अंदाज़ा हो जाएगा कि हाँ सनलाइट जितनी आनी चाहिए थी उससे ज़्यादा सनलाइट आ रही है। उसको ये भी अंदाज़ा हो जाएगा कि सूरज जो है निकल आया है और काम पे चलते हैं। बताइए कितनी बढ़िया सोच, कितनी छोटी-छोटी डिटेलिंग। मैं बार-बार कहता हूँ ये एक कोई architect ही कर सकता है, क्योंकि हमको इस बारे में पता है, हमको हमारा दिमाग इस तरफ चलता है, हमको ये सब डिटेलिंग करना सिखाया गया है, हमको इसकी जानकारी है। आपको जान के आश्चर्य होगा, डायटोमेशियस अर्थ जो है ये खाया भी जाता है, फूड ग्रेड का भी होता है। अभी आप टाइप करेंगे तो आपको अमेज़न में मिल जाएगा कि इसके जो है फूड ग्रेड के भी पैकेट्स आते हैं और ये किस काम में इस्तेमाल किया जाता है वो सब आपको मिल जाएगा। मुझे लगता है ये आपके लिए नई जानकारी होगी। मैं बार-बार, अ, इसको कह रहा हूँ क्योंकि मैं इस बात से आंदोलित हूँ कि मुझे ये पहली बार सुनने या देखने को मिला है ये डायटोमेशियस अर्थ। और देखिए यहाँ एक फोटो बनी हुई diatomaceous earth crawling insect killer. सबसे बड़ी इसकी खूबी यह है, आपने पिछली स्लाइड में पढ़ा होगा कि इन्होंने डायटोमेशियस अर्थ का जो है वॉलपेपर यूज किया है। इसका मतलब ये हुआ कि जो वॉलपेपर यूज किया गया है उसके ऊपर डायटोमेशियस अर्थ की कोटिंग है। अब मैंने आपको बताया कि इसके जो पार्टिकल्स हैं बहुत ज़्यादा एब्रेसिव, बहुत ज़्यादा हार्ड, बहुत ज़्यादा शार्प होते हैं। तो इसका क्या काम वहाँ पे? तो जो क्रॉलिंग इंसेक्ट्स होते हैं कि मतलब इस वॉल पे अगर कोई टर्माइट या खटमल या बग या कोई भी छिपकली, उस तरह की कोई भी चीज, ये देखिए तमाम सारे इनके जो है फोटोज बने हुए हैं, इस पे कोई भी इंसेक्ट अगर इस पे कॉकरोच वगैरह है, इस पे अगर क्रॉल करना चाहेगा तो दो चार घंटे में या एक दिन के अंदर उसकी जो है मौत हो जाएगी। ये इसकी बहुत बड़ी खूबी है। वो कैसे हो जाएगी मैं आपको बताता हूँ। वही जो इसकी सबसे बड़ी खूबी है, जो पोरोसिटी जो एब्जॉर्ब करता है मॉइस्चर को, वो इनके लिए जो है काल बन जाता है। मैं उसका भी आपके लिए एक स्लाइड लेके आया हूँ। Diatomaceous earth causes insects to dry out and die by absorbing the oils. Her insect, हर कीड़ा, हर ये जो क्रॉलिंग जो क्रीचर है, इसकी जो त्वचा होती है, जो क्यूटिकल जिसको हम लोग बोलते हैं, उस पर एक मॉइस्चर होता है और वो ऑयली होता है। तो वो मॉइस्चर जो है वो क्या करता है कि जो इनके शरीर के अंदर का जो वाटर वेपर है, जो लिक्विड है, उसको इवेपोरेट करने से वो जो ऑयल की लेयर है वो रोकती है। तो जब ये कीड़ा, जब ये इंसेक्ट, जब ये बग डायटोमेशियस अर्थ के कांटेक्ट में आता है तो उसके एब्रेजन और उसके हार्डनेस की वजह से और उसकी एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी की वजह से वो जो ऑयल है ऊपर का वो ये एब्जॉर्ब कर लेता है। जैसे ही वो ऑयल इसने एब्जॉर्ब किया तो उसके कीड़ा या इंसेक्ट या बग उसके अंदर का जो वाटर वेपर है, जो लिक्विड है, वो स्किन के थ्रू इवेपोरेट हो जाता है। तो वो दो चार घंटे या दिन में डिपेंडिंग ऑन कैसा कीड़ा है और कितना एब्रेजन हुआ है, कितना वो चला है इस पे वॉलपेपर पे या इसकी सरफेस पे, तो उसकी मौत जो है वो निश्चित है। क्या बढ़िया इसकी क्वालिटी है, मज़ा आ गया इसके बारे में जान के और इसके बारे में ये सब देख के। ये मैं दोबारा पढ़े दे रहा हूँ। Diatomaceous earth causes insects to dry out and die by absorbing the oils and fats from the cuticle of the insect's exoskeleton. Its sharp edges are abrasive, speeding up the process. और इसकी जो शार्प एजेस हैं वो एब्रेसिव हैं, तो उस प्रोसेस को स्पीड अप कर देती हैं, जो एक्सोस्केलेटन है उसको डिस्ट्रॉय करने की जो प्रोसेस है। It remains effective as long as it is kept dry and undisturbed. मतलब जो डायटोमेशियस अर्थ है वो ड्राई होना चाहिए और उस पर मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, उस पर कोई डिस्टर्बेंस नहीं, उसकी जो रॉ जो सरफेस है वही इनके शरीर के कांटेक्ट में आएगी तो इनका जो है काम तमाम हो जाएगा। कहाँ देखिए, कहाँ से बात शुरू हुई थी कि वो होटल डिज़ाइन हुआ इतना अच्छा, इतनी क्रिएटिविटी उसमें लगाई गई, कैसा उसका स्ट्रक्चर था, कैसी उसकी जो है डिज़ाइन में क्या क्या प्रिकॉशंस लिए गए, तो और कहाँ एक मटेरियल ने पूरा जो है इतना मुझे आश्चर्यचकित कर दिया कि मैं उस पर रिसर्च करने लगा। मैंने कहा आपको बताऊं, आपको भी अच्छा लगेगा। और ये कुछ वहाँ के फोटोग्राफ्स हैं, ये उसकी जो ग्राउंड फ्लोर की लॉबी है उसमें ये जो स्ट्रक्चर जो मैं ब्रेसेस की बात कर रहा था, ये वो ब्रेसेस हैं। ये इंटीरियर का पार्ट भी बनाया गया है, इनको इस तरह से सजाया गया है, इस तरह से ट्रीट किया गया है। जाहिर सी बात है होटल जो है वो बहुत छोटा है, बहुत ज़्यादा एरिया है नहीं, तो जो कमरे भी बने होंगे, जो लॉबी बनी होगी, जो स्पेसेस होंगे वो बहुत बड़े होंगे नहीं। तो ऐसे केस में क्या होता है कि जब स्पेसेस छोटे होते हैं तो हम लोग जो है लाइट कलर्स यूज़ करते हैं। उसमें क्या होता है, जो स्पेस जो है वो कभी भी कम जो है मालूम नहीं पड़ता, हमेशा लाइट कलर्स में स्पेस जो है बड़ा ही दिखता है। तो इसकी जो भी फोटोग्राफ्स आप देखेंगे वो सब जो है इसी में ही लाइट कलर्स में ही होंगी। और सारी जो वॉल्स की एजेस हैं, कोई और भी एजेस हैं, ये मैंने कहीं इनके किसी और उसमें पढ़ा है, वो सब राउंडेड ऑफ हैं। वो इनका अपना डिज़ाइन होगा, इनकी अपनी सोच होगी या क्लाइंट की मांग होगी। ये इस तरह के कुछ ये फोटोग्राफ्स हैं, इनका एक कोलाज मैंने बनाया हुआ है। और ये जो है होटल का जो ये लोगो है और ग्राउंड फ्लोर पे इसको स्थान दिया गया है। तो मुझे लगा कि दोस्तों ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है और मैं जब आपको बताऊंगा तो आपको भी सुन के आनंद आएगा। और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें धीमे धीमे मैं इस चैनल पे लेके आता रहूँगा और उम्मीद है कि ये सब आपको पसंद आएंगी और आपका ज्ञान तो बढ़ाएंगी बढ़ाएंगी और इस तरह की बातों से आपका मनोरंजन भी होगा। दोस्तों आपको लगता होगा कि मैं अभी पाँच छः वीडियो, ये शायद हमारा छठा वीडियो होगा जो मैं इसको डालूंगा, आपको लगता होगा मैं इसमें मेहनत कर रहा हूँ। तो अगर मेरे द्वारा की गई मेहनत अगर आपको ज़रा भी प्रभावित करती है तो आप मेरे लिए क्या कर सकते हैं? इतना तो कर ही सकते हैं कि मेरे इस वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, सब्सक्राइब कर लें। हमारे जो architect भाई हैं जिनके लिए मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, दिन रात जो है मैं लगा रहता हूँ, वो इतना बिजी हैं कि उनको इस सब की फुर्सत अभी है नहीं। तो ईश्वर करे वो बिजी रहें और इसी तरह के अच्छे अच्छे काम करते रहें। मेरी शुभकामनाएं उनके साथ हैं और जितना आप सपोर्ट कर सकते हैं तो करिएगा। आपको कैसा लगा ये वीडियो बताइएगा। मुझे इतनी देर तक सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अपना ख्याल रखिएगा, बहुत बहुत शुभकामनाएं। और कुछ इसी होटल की कुछ और तस्वीरों के साथ मैं आपको छोड़े जा रहा हूँ, उनका आनंद लीजिए। उम्मीद है आपको अच्छी लगेंगी और आपको प्रभावित करेंगी। नमस्कार दोस्तों।